एक लेडी अच्छी खासी थी, मैराथन भागती थी, फिट थी, पूरी फैमिली थी उसकी। और जब वो रनिंग करती थी, मतलब she used to run half marathons every day, every second day, इक्कीस इक्कीस किलोमीटर की रनिंग करती थी और महीने में एक बार फुल मैराथन बयालीस किलोमीटर की रनिंग करती थी। cancer डायग्नोज हुआ, डॉक्टर्स ने बोला Osteogenic Sarcoma है, हड्डी का cancer है। पूरी फैमिली ब्रोकन डाउन, कुछ ऑप्शन नहीं बचा और डॉक्टर्स ने बोला कि अब आपको इसको ऑपरेट कराना पड़ेगा। सोचो उस मरीज़ की हालत क्या होगी जब वो आ, एक भागने वाली लड़की, एक Osteogenic, उसको हड्डियों का cancer बोला गया जाए और बोला जाए कि आपको इसको ऑपरेट कराना पड़ेगा। आज बात कर रहा हूं मैं Osteogenic Sarcoma के बारे में, हड्डियों का cancer. ये ऐसा cancer है जिसमें केवल और केवल आपको एक ही चीज़ बताई जाती है, हड्डी में अगर cancer हुआ है तो आपको इसको सर्जरी करानी पड़ेगी। और ये भी मैं बता दूं कि जितने लोगों ने सर्जरी कराई है उनके लंग्स में मेटास्टासिस हो गया, कहीं लिवर में नहीं, कहीं ब्रेन में नहीं, केवल और केवल लंग्स में। और जिन लोगों को हड्डियों का cancer हुआ है, जिन लोगों को Osteogenic Sarcoma हुआ है, वो इस बात से रिलेट कर सकते होंगे। उस लेडी को जब वो आ, बहुत अच्छी fit fine 42 years of age marathoner and she used to run almost every day, उसकी ज़िंदगी टूट गई। जब वो मेरे पास आई थी तो उसको तो उसने ऑपरेशन के लिए तो मना कर दिया कि नहीं मुझे ऑपरेशन नहीं कराना, आप कीमो कर दो, क्योंकि उसके लिए लड़ना एक पैशन था, उसके लिए भागना एक पैशन था। तो उसने मना कर दिया कि नहीं मुझे ऑपरेशन नहीं कराना। The only thing that she said is आप कीमोथेरेपी कर दो। डॉक्टर्स ने कीमोथेरेपी कराई और जो फ्रेल हालत में थी, जो ऑलमोस्ट 50 केजी वेट था, वो ऑलमोस्ट 30 किलो की रह गई। एक बयालीस साल की लेडी 30 किलो की, आप इमेजिन करके देखना ज़रा, कमज़ोर, वीक। और उनके उसके हस्बैंड देखकर जब मुझे मेरे पास सेंटर में लेकर आए थे और मुझसे मिलवाया था, तो he was crying. उसके साथ उसकी बेटी भी आई थी एंड uh, uh, महाराष्ट्र के थे वो और दिल्ली में स्पेशली मेरे से मिलने आए थे और uh, रो रही थी एंड uh, उसका हस्बैंड रो रहा था और सब लोग परेशान। मैंने कहा क्या हो गया, मतलब कंडीशन है जैसे भी है, अब कीमोथेरेपी होगी। उनकी जब साइकिल सुनी तो छः साइकिल पहले हुई, फिर दोबारा छः साइकिल हुई, फिर दोबारा छः साइकिल हुई। एंड डॉक्टर्स ने बोला कि कीमोथेरेपी से हम कंट्रोल नहीं कर पा रहे, they have treated, they have tried first line of chemotherapy, second line of chemotherapy, but recovery नहीं आ रही। मैं क्यों बता रहा हूँ इस किस्से को, वो इसलिए ताकि आपको रिलेट कर सको और आप समझ सको कि एक मरीज की हालत क्या होती है जब वो कीमोथेरेपी के सारे झटके झेल रहा होता है। और अच्छी खासी कंडीशन, जब उसको डायग्नोज भी हुआ था केवल उसको थोड़ा सा पेन हुआ था, बट उसने जब 18 कीमोथेरेपी करा ली तो she was almost 30 kgs. Condition खराब, डिटोरेट हो चुकी है, काली पड़ चुकी है, कमज़ोर हो चुकी है। और जो मैराथनर थी उसका तो मतलब एक तरीके से जीने का उम्मीद ही खत्म हो गई।
अब हमारे ट्रीटमेंट में आई, हमने बोला, उसके हस्बैंड ने एज यूजुअल जैसे सारे मरीज़ पूछते हैं, उनके हस्बैंड ने भी यही पूछा, डॉक्टर साहब ठीक तो हो जाएगी ना? और जो मैं सारे मरीज़ को बोलता हूँ, मैंने उनको भी ये बोला, ठीक होना ना होना बात की बात है, पहले अभी इस समय रिकवर तो करो। जैसे जैसे इलाज शुरू हुआ, रिकवरी दिखनी शुरू हुई। महीने, डेढ़ महीने, दो महीने बाद वो लेडी जो तीस किलो वजन था उसका जब मैं कैलकुलेट करता था तो बार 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 दो के जी बढ़ने लगा, एक के जी बढ़ने लगा, एक के जी बढ़ने लगा। एंड then I think साढ़े चार पाँच महीने में जब वो मेरे पास आई तो she was looking जैसे पहले दिखती थी, she was looking as pretty as before. मैं क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि उन्होंने अपनी वीडियोस, अपनी पुरानी वीडियोस दिखाई, अपने सारा वो दिखाया, अपने पुराने मेडल्स दिखाए जो उन्हें 21 किलोमीटर के मिलते थे, ऐसे मेडल दांत में दबाए हुए वो उसकी फ़ोटो थी, ऐसे सैकड़ों फोटोज थी जो वो दिखा रही थी। और बड़ी खुशी हुई कि चार महीने में उसका ऑलमोस्ट जो तीस के जी थी वो thirty eight, thirty nine K G की टच हो गई और रिकवरी दिख रही थी, उसके चेहरे से दिख रहा था कि चमक है। जब वो आई चार महीने के बाद, उसने मुझे सबसे पहले सवाल क्या पूछा, डॉक्टर साहब मैं कब भागना शुरू करूँगी? मैंने कहा क्यों सुचित्रा जी, अब आपको लग रहा है कि आप भाग सकते हो? तो डॉक्टर साहब मैं तभी पूछना आई हूँ, मैं स्पेशली फ्लाई करके इसलिए पूछना आई हूँ कि अब मैं कब भाग सकती हूँ। I think वो मेरे लिए पहली जीत थी, वो मेरे लिए पहला, जैसे कहते हैं ना, फर्स्ट विन, जब मैंने एक्चुअली में खुश हुआ, जब मैं एक्चुअली में फील हुआ, because it is a journey that happens. लोग समझते हैं कि cancer treatment is a destination, no, it is always a journey. हम अलग अलग मुकाम हासिल करते हैं, हम समय समय पर अलग अलग जीत हासिल करते हैं, और ऐसे जब मल्टीपल फ्लैग्स हम जीत हासिल करते हैं, जब हम अलग अलग मुकाम को हासिल करते हैं, फाइनल डेस्टिनेशन तो हमें पहुंचना है कि ठीक होना है, but this was the first win for us कि जब उसके अंदर ये उम्मीद तो जगी कि शायद वो भाग सकती है। धीरे धीरे करके छः महीने, सात महीने, आठ महीने निकलते रहे, एंड जो लेडी तीस के जी में थी वो आठ महीने में 46.5 केजी में पहुंच गई। और 46.5 केजी में जब वो मेरे से मिलने आई, नहीं मैं बॉम्बे विजिट करने गया था, और जब वो मेरे से मिलने आई तो बॉम्बे सेंटर में जब वो आती है तो बॉम्बे सेंटर में मिठाइयाँ लेकर आई थी, and she got all that, वो मोदक लेकर आई। मुझे याद है गणपति का टाइम चल रहा था और उस टाइम पर वो आई और मोदक लेकर आई और बताया कि मैंने उन्होंने गणपति बिठाया है घर में और सारी चीज़ें और सारे प्रसाद लेकर आई और पूरे पूरा सेंटर में पेशेंट्स थे तो सभी को बांट रही थी। तो मैं बड़ा खुश, मैंने कहा क्या बात हो गई? तो डॉक्टर साहब, मैं कहा रिपोर्ट कराइए क्या सुचित्रा जी? बोलते नहीं डॉक्टर साहब रिपोर्ट नहीं कराई, मुझे अंदर की रिपोर्ट पता चल गई है, and I couldn't recognise her. बोलते डॉक्टर साहब आपकी तो दवाई चल रही है, मैं कुरियर से मंगा रही हूँ, बॉम्बे सेंटर से आपकी कुरियर से पहुँच जाती है दवाइयाँ, और मैं बैठे बैठे यहाँ पर खा रही हूँ, और आज फोर्टी फाइव ईयर्स है। और मैं आपको बता दूँ, मैंने आपको बताया नहीं, कल मैंने रन कर रहा था, पहले जिस दिन गणपति बिठाया था उस दिन मैंने रन किया था इक्कीस किलोमीटर नहीं किया, हालांकि छः किलोमीटर किया, बट मैं रन कर पाई। मैंने कहा दर्द हुआ नहीं हुआ, तुमने बताया क्यों नहीं? मैंने डांटा उसे, सुचित्रा बताया क्यों नहीं आपने, गलत किया आपने। तो उसने कहा कि नहीं डॉक्टर साहब मैं, और ये आपको खुशी खुशी बताने आई हूँ बिकॉज मुझे अंदर से इच्छा हुई कि मैं भागूँ, और छः किलोमीटर भागी। मैंने कहा कोई दर्द हुआ? तो नहीं। मैं कहा चलो अब जाके स्कैन करा लो। नाइन्थ मंथ में उसका स्कैन हुआ और there was absolutely no cancer in that PET CT scan, reports normal है, और वो रिपोर्ट आपको वेबसाइट पे दिख जाएंगी। ये इंप्रूवमेंट आता है, ये रिकवरी दिखती है। आज मुझे ये पता है कि मैंने एक अकेले सुचित्रा को नहीं बचाया, उसके पूरे परिवार को बचा लिया, आज उसके सपने को मरने नहीं दिया। तो इस चीज़ के लिए मैं हमेशा, I am always grateful to God, और मैं हमेशा भगवान को शुक्रिया अदा करता हूँ कि शायद हमें एक ज़रिया बनाया। मैंने ये नहीं कहा कि मैंने ठीक किया, मैंने ये नहीं किया कि हमारे इलाज ने ठीक किया, बट एटलीस्ट शायद उसके सपने को ना मरने के लिए मुझे एक ज़रिया बना दिया। तो मैं भगवान को बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ। और शायद जिस भी मरीज़ को अगर आप जानते हो या अगर आपके परिवार में कोई ऐसा cancer का मरीज़ है, उसके सपने को मरने मत देना। उसके अंदर के जो उसके जीने का जज्बा है ना, जो उसके अंदर का पैशन है, जो उसका जो उसका ड्रीम है, don't let them kill it. Make sure कि आप उसको वो सपना दिखाते रहो। मेक श्योर जो आप उसका पैशन है वो उसको आप दिखाते रहो कि तुम जब ठीक होगे तो मैं इसके लिए ठीक होना है। कुछ लोग अपने बच्चों के लिए जीते हैं, कुछ लोग अपने परिवार के लिए जीते हैं, कुछ लोग अपने पैशन के लिए जीते हैं, कुछ लोग अपने प्रोफेशन के लिए जीते हैं। जिस भी चीज़ के लिए जी रहे हैं ना, उनको रिमाइंड कराते रहना और उसको वो सपोर्ट करते रहना कि yes, they have to come out of it, come what may, चाहे कुछ हो जाए। Losing is not an option. या तो जीतना है या फिर जीतना है या फिर जीतना है। There is nothing else, only winning is important. अपना ख्याल रखिए।